अरे है kala kaddu और गोरा कद्दू, तुम लोग को बोले थे ना पाँच पाँच हजार रुपया लेके आना अपना बाबूजी से, लेके आए हो? बस निकलने वाला अभी picnic के लिए। अरे मास्टर जी, ये लोग कहाँ से पाँच पाँच हजार रुपया लेके आएगा? ये लोग तो भिखमंगा है, इस लोग का औकात है इस स्कूल में पढ़ने का? क्या बार बार इस लोग से पूछते हैं पैसा के लिए? अरे भिखमंगा तुम है, भिखमंगा का औलाद ज्यादा बोलता है। अरे गोरा कद्दू, तुम ज्यादा क्या बोलता है? हाँ, स्कूल से निकाल देंगे तुमको। तुमको एक तो एडमिशन दे दी है, ऊपर से बदतमीजी करता है तुम स्कूल में आके। अरे तो मास्टर जी हम बदतमीजी कहाँ कर रहे हैं? बदतमीजी तो ये कर रहा है ना। आप हम लोग से पूछे तो बीच में क्यों बोला? आप इसको नहीं बोल के हम लोग को बोल रहे हैं? हाँ? हम लोग भी पैसा दिए एडमिशन के समय, सिर्फ यही थोड़ी ना दिया है। अरे तुम तो अभी एडमिशन लिए हो ना, ये बचपन से यहाँ पे पढ़ता है, समझा? और तुमको पता है ये कौन है? ये इस स्कूल के मालिक का बेटा है, समझा? इसको ज्यादा हम भी नहीं बोल पाते हैं। अगर इसको ज्यादा बोलेंगे ना तो हो सकता है हमको स्कूल से निकाल दिया जाए, समझा? अरे तो मास्टर जी, हम लोग भी इस स्कूल का कस्टमर का बेटा है, समझे? अगर पैसा लिए हम लोग से तो सर्विस भी पूरा चाहिए और इज्जत भी। अरे ये स्कूल है, सर्विस सेंटर नहीं है जो तुमको सर्विस मिलेगा, समझा? अरे तो ये स्कूल है, यहाँ पे पढ़ाई होगा, भेदभाव नहीं होगा। यहाँ समानता की बात होगी और पैसे की बात तो बिल्कुल नहीं होगी। आप लोग तो स्कूल को बिजनेस बना दिए। Education is not a business, it's a social service. अरे चुप रहो तुम, मास्टर को सिखाता है picnic पे चलना है कि नहीं चलना है तुमको, बदतमीज लड़का। अरे चिल्लाइए नहीं, नहीं तो हम लोग जिस स्कूल में पढ़ते थे ना, अनपढ़ स्कूल में, उसके ऊपर भी केस कर दिए थे। जज साहब उसका प्रिंसिपल को बढ़िया से ठीक कर दिए थे, आपके ऊपर भी केस कर देंगे। अरे हम तुमको स्कूल से निकाल के ऐसा टीसी देंगे ना, कोई स्कूल तुमको दाखिला नहीं देगा। पैसा लेके आए हो तो पैसा जमा करो, समझे? पैसा गिनेंगे, बस में बैठाएंगे, ले चलेंगे picnic. अरे लेके आए पैसा, दे रहे हैं, जाओ रे kala kaddu, दे दो दस हजार रुपया जो पापा दिए।
ये लीजिए मास्टर जी दस हजार रुपया, गिन लीजिए, कभी गिने नहीं होंगे इतना पैसा, वो भी मेहनत का कमाई का, हराम का तो बहुत मिलता होगा, मेहनत की कमाई का कभी भी नहीं मिला होगा आपको, इसीलिए बढ़िया से गिनिएगा थूक लगा के, जैसे हमारा पप्पा जी गिने थे थूक लगा के, आप भी गिनिएगा अपना थूक लगा के। काहे कि कद्दूपुर का लोग को अक्कल नहीं है ना, थूके लगा के गिनता है, पानी तो लगा नहीं सकता है, थूक लगाएगा और दूसरा का हाथ में जाएगा, वो वही नोट छुएगा और उसी हाथ से खाना खाएगा, बढ़िया लगेगा ना, टेस्ट आएगा।
अरे चुप रहो चुप रहो, दस हजार रुपया दे नहीं रहा है, ज्यादा बकवास कर रहा है। चुपचाप से बैठ जाओ, चलेंगे थोड़ा देर में picnic पे।
अरे वो तो मास्टर जी आप बोले थे एक जनवरी को ले जाएंगे picnic पर, अभी फरवरी आ गया, अभी तक आप picnic पर लेकर नहीं गए, इतना टाइम लगता है क्या?
अरे पैसा कब दियो? अभी दियो ना, तो आज ही ना ले जाएंगे। और दूसरा कद्दूपुर का डीएम स्कूल बंद करवा दिया था तो पता नहीं है तुमको, ठंड इतना पड़ रहा था, स्कूल बंद पड़ा था, इसीलिए ना नहीं ले जा पाए तुम लोग को। शुक्र मनाओ कि फरवरी में भी ले जा रहे तुम लोग को।
दूसरा स्कूल ले जाता है तुम लोग को दूसरा शहर घुमाने। चलो बैठो जाके।
ए लड़के, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारी सीट पर बैठने की?
अरे हमारी सीट पे तुम हमारी कब से हो गई जो ये सीट हमारी हो गई? और अब जब तुम मान ही लियो हमको अपना, तो बैठ जाओ डार्लिंग, थोड़ा बात करते हैं प्यार के ऊपर। What is love?
अरे चुप रहो बदतमीज, ज्यादा बोल रहे हो। मेरा कहने का मतलब है कि ये सीट मेरी और मेरे बॉयफ्रेंड की है, तो चुपचाप यहाँ से हट जाओ।
अरे बदतमीज नहीं डार्लिंग, मेरा नाम है kala kaddu. बदतमीज तो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है जो तुमको बीच में छोड़कर चला गया। ऐसा लोग के साथ दोस्ती मत रखो और ना प्यार करो जो बीच सफर में छोड़कर चला जाए। एक बार हमको मौका दो, जिंदगी भर साथ रहेंगे, मर जाओगी तो भी साथ रहेंगे तुम्हारी तस्वीर के साथ। भले बेगम कोई और होगी बगल में, वो बात अलग है, लेकिन तुम्हारी तस्वीर हमारे साथ हमेशा रहेगी।
अरे तुम हद से ज्यादा बोल रहे हो, शायद तुम्हें पता नहीं कि मैं कौन हूँ। खुशबू नाम है मेरा।
अच्छा खुशबू नाम है तुम्हारा, तो तुम्हारा इतना शरीर से दुर्गंध कहाँ से आ रहा है?
अरे तुम ऐसे नहीं मानोगे, अब तुम्हें मेरा बॉयफ्रेंड ही बताएगा कि मैं कौन हूँ। काले कलूटे।
अरे तो बुलाओ अपना बॉयफ्रेंड को, देखते हैं साला क्या करता है।
क्या हुआ खुशबू, क्या चल रहा है यहाँ पे?
अरे भाई अभी कुछ चल नहीं रहा है, थोड़ी देर में बस चलेगी तब मजा लेना। तब तक फिलहाल इसका बदबू का मजा लो, ये बदबू दे रही है, हम दोनों सूंघते हैं बैठकर।
अरे चुप रहो काला कलूठा, ज्यादा बोलता है। तुम बताओ डार्लिंग क्या हुआ?
देखो ना रॉकी, ये काला कलूटा एक तो हम लोगों की सीट पर बैठ गया है और ऊपर से ऐसे ही बदतमीजी कर रहा है।
अरे अभी हम इसको ठीक करते हैं। क्या रे काला कलूठा, तुमको मेरी गर्लफ्रेंड बोली यहाँ से हटने के लिए, हम लोग का सीट है, तो तुम काहे नहीं हट रहे हो? हटे यहाँ से, ये हम लोग का सीट है, हम ही लोग हमेशा आगे में बैठते हैं, समझा? पीछे में जाके बैठो। और तुम्हारा हिम्मत कैसे हुआ हमारी गर्लफ्रेंड से उल्टा सीधा बात करने का?
अरे भाई हमको बार बार वॉशरूम आता है, इसीलिए हम आगे बैठे हैं, नहीं तो हमको बार बार आगे आना पड़ेगा ना उतरने के लिए। तुम पीछे बैठ जाओ ना जाकर। और अपनी गर्लफ्रेंड का चिंता मत करो, हम इसको बढ़िया से ले जाएंगे, ये मस्त होकर चलेगी, चिंता मत करो। तब तक जाओ तुम किसी और पर लाइन मारो। एक गर्लफ्रेंड से क्या होगा, दूसरी को भी पटाओ, एक कैसे जीवन चलाओगे, नहीं चलेगा ज्यादा दिन।
अरे ये पागल लड़का क्या बोल रहा है और तुम सुन रहे हो? कुछ करते क्यों नहीं, या फिर हिम्मत ही नहीं है तुम्हें?
अरे डार्लिंग ये क्या बोल रही हो? अरे हिम्मत तो बहुत है, तभी सोच रहे दूसरी गर्लफ्रेंड भी पटा ले। लड़का सही बोल रहा है। तुम एक काम करो, पीछे जाके बैठो, आज हम इसके साथ बैठेंगे।
अरे भाई तुम पगला गया क्या? हम तुमको बोले गर्लफ्रेंड बनाने के लिए, बॉयफ्रेंड बनाने नहीं बोले जो तुम मेरे बगल में बैठ रहा है। ये सही है, इसको बैठने दो, बढ़िया बदबू आ रहा है। ऐसे भी हमको सुगंध पसंद नहीं है, बदबू पसंद है। इसको बैठने दो, हम बदबू सूंघते रहेंगे और इससे बात करते रहेंगे।
अरे चुप रहो, ज्यादा ही समझता है तुम। हम तुम्हारे बगल में इसलिए बैठ रहे हैं काहे कि तुम लगता है बहुत जानकार आदमी हो, तुमसे थोड़ा हमको जानकारी हासिल करना है।
इसीलिए हम तुम्हारे साथ बैठना चाह रहे हैं। और तुम समझो डार्लिंग, पीछे चली जाओ, बैठ जाओ जाके पीछे। तुम समझा करो हम काहे यहाँ पे बैठ रहे हैं।
अरे भाई तुम तो क्लास में बोल रहा था कि मेरा औकात तुम्हारे साथ बैठने का नहीं है, और तुम अब खुद बोल रहा है कि तुम मेरे साथ बैठेगा, ऐसा कैसे हो गया भाई?
देखो बेटा ऐसा है, आप तुम स्कूल में एडमिशन ले ही लिए हो तो हम सोचे थोड़ा बातचीत भी कर ले, जिससे तुम्हारे पैसे के साथ साथ तुम्हारे दिमाग की औकात भी पता चल जाएगी। अगर तुम हमको अपना काम का आदमी लगे तो हम तुमको अपना दोस्त बना लेंगे, और अगर नहीं लगे तो दुश्मन तो हो ही।
अच्छा तुमको मेरा ज्ञान चाहिए, आओ बैठो, देते बढ़िया से ज्ञान।
हाय गोरा कद्दू।
हाय, तुम तो मेरा नाम जानती हो, लेकिन हम तुम्हारा नाम नहीं जानते हैं। क्या है नाम तुम्हारा?
मेरा नाम खुशबू है।
अच्छा तुम्हारा नाम खुशबू है, बहुत अच्छा नाम है। तब ये हम सोचे इतना अच्छा खुशबू कहाँ से आ रहा है। तुम जो बैठी हो मेरे बगल में।
क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगे?
अरे हाँ हाँ, क्यों नहीं करेंगे दोस्ती, नए स्कूल में आए तो नया दोस्त बनाएंगे ना। और हम तो क्लास में ओपनली पूछे भी थे कौन कौन हमको अपना दोस्त बनाना चाहता है, तुम उसी समय कह सकती थी, लेकिन कोई नहीं, अभी कह रही हो तो हम तुम्हारी दोस्ती को एक्सेप्ट कर लेते हैं।
अरे तुम मुझे बहुत पसंद हो।
अरे क्या बात है, नए स्कूल में आते सहित लड़की सामने से हमको प्रपोज कर रही है। लगता है हमारा नसीब में लिखा हुआ था कि हम बीएल के स्कूल में अपना एडमिशन करवाए और हमारा सेटिंग हो जाए गोरी लड़की से। यही होता है छोटा स्कूल और बड़ा स्कूल में अंतर। वही जब हम अनपढ़ स्कूल में पढ़ते थे तो सोचते थे सब लड़की kala kaddu को क्यों प्रपोज करती है, हमको क्यों नहीं करती है। वहाँ की लड़की सब में अक्ल ही नहीं था, उस लोग को पता ही नहीं था खूबसूरती क्या होता है, काला कल उठा के पीछे मरती थी। अब देखना ये स्कूल में सब मेरे ऊपर मरेगा, और कोई मरे ना मरे खुशबू तो मेरे ऊपर मरती है। बहुत खूबसूरत है गोरा कद्दू की खुशबू, सुनने में कितना अच्छा लग रहा है, सुगंधित लग रहा है। आय हाय हाय।
जब से तुम स्कूल में आए हो मैं तब से तुमसे बात करना चाह रही थी।
तो क्या हुआ खुशबू, अब तो हम लोग दोस्त बन गए हैं ना, अब तुम जब चाहे हमसे बात कर सकती हो, दिन में भी रात में भी।
सुबह में भी बात कर सकती हूँ तुमसे?
अरे हाँ हाँ, सुबह में भी बात कर सकती हो, जब मन करे तब बात करो।
मतलब तुम नल्ले हो? ठीक भी है, मुझे ऐसे ही दोस्त की जरूरत थी। लेकिन एक बात बता देती हूँ, मैं सिर्फ शाम में पाँच बजे फ्री रहती हूँ, वो भी दस मिनट के लिए, तभी बात करूंगी। तो सुनो ना, मैं जब भी स्कूल नहीं आऊंगी तो मास्टर जी जो भी लिखवाएंगे वो सही से लिख लेना, और जब मैं कॉल करूँ तो मुझे वो नोट्स भेज देना, ठीक है? लिखना तो आता है ना?
अरे हाँ हाँ, लिखना आता है। ये लड़की हमसे कॉपी लेने के लिए दोस्ती कर रही है, यहाँ हम पता नहीं क्या क्या सोच ली है। ये लड़की लोग लगता है अपना।
स्वार्थ के लिए दोस्ती करती है, जब ज़रूरत पड़ेगा तब दोस्ती करेगी। हम क्या क्या सोच लिए, पगली कहीं की दिमाग खराब कर रही है आके, हमको अपना नौकर बनाएगी, अपने स्कूल नहीं आएगी, घर में आराम करेगी और हम लिख के इसको नोट्स देंगे। बुड़बक समझी हमको। लेकिन कोई नहीं, अभी तो पूरा सफ़र बाकी है picnic का। ये तो मेरे बगल में ही ना बैठी है, इसको पटा लेंगे। जाएगी कहाँ बच के। सब बच्चे बैठ गए ना बस में आराम से, अब बस निकलने वाला है, शांति से बैठिएगा। ले चल रहे हैं आप लोग को एक बढ़िया जगह घुमाने के लिए। अरे मास्टर जी, कौन सा जगह ले जा रहे हैं हम लोग को घुमाने के लिए picnic में, आप तो बता दीजिए, कितना सीक्रेट रखिएगा। अरे शांति से बैठो रे तुम, तब से बकर बकर किए जा रहा है। कहे ना सरप्राइज़ है, वहाँ चल के देखना मज़ा आ जाएगा, आनंद आ जाएगा। हाँ मास्टर जी, पाँच हज़ार रुपया लिए है तो बढ़िया ही जगह ले जा रहे होंगे। चलिए चलिए घूम के आते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसे ही बगल वाली लड़की को सेट करे, कैसे पटाए, कोई आइडिया दीजिए, पटाना हमको इसको। और तब तक के लिए kala kaddu comedy चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम लोग का वेबसाइट www.kaddujoke.com पे काफ़ी सारा गेम आ गया है, गेम वाला पेज पे जाके खेलिए ना, नीचे स्क्रॉल कीजिएगा काफ़ी गेम मिलेगा, क्लिक कीजिए गेम ओपन हो जाएगा, ऐप भी डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, जाइए और खेलिए। धन्यवाद।